असनाम अलेकूँ हाँ देखिए 12th के लिए class है अब देखिए हम applications of integrals पे आ गए थे और application of integrals में हमें question number 9 को गरना था देखो exam day से रह और जल्दी-जल्दी से मैं इसको खतम करूंगा ताकि आपकी text clear हो जाए question number 9 अगर अब देखिए you know applications of integrals that is you have to find the area of the region bounded by the crew y equals to x square and y equals to modulus of x इसका अपने area निकाल है ठीक मैं इसका area निकाल रहा हूं देखिए या मैं इसका area कैंसे निकाल हूंगा इस आप इस आप आप इस आप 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 सबसे पहले इस आप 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 solutions अप मितलब आप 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 में एक्स इस रेज़न्स जीवो और इसका ग्राफ मॉडल दस फॉंक्शन का ग्राफ लेवन्त में हमने पड़ा है इस वी शेपड़ कर ओ यहां से और यहां से इस वाली लाइन का नाम है y is equal to minus x यहां पे इसका नाम है y is equal to positive x ठीक यहां तक clear है इसमें कोई issue है इसको रब कर रहा हूं बोड काम है ठीक चल देखिए अब आपने देखा ना कैसे कैसे आपको plot करना है ग्राफ हाँ वो हमने कर दिया अब इसके बाद जो भी करना है वो आप गोर से देखेंगे देखो करना क्या है मुझे इस रिजन का भी एरिया निकालना है इस रिजन का भी एरिया निकालना है और आपको परता है वाइस सेमेट्रिकल एलॉंग इज पेयरा बोलाइस समेट्रिकल एलॉंग एक्सीज और वीशी प्रव यहांसे इसका एक एंड है यहांसे दूसरा एंड मतलब यह हो गया जितना एरिया इस रिजन का अगगा उतना ही आई यहीया इस रिजन का रायं में जितना होगा उतना ही left में और right में अगर हम निकालेंगे ना उस area को फिर multiple करेंगे two से आपको सारे का area multiple मार्टिपल करना एक ही side का area निकालेंगे उस सारे का फिर आएगा multiple by two मुझे इस region का area निकालना इसका नाम मैं O ले रहा हूँ यहाँ पर मैं कोई arbitrary point चूज़ करूँगा A क्यूंकि इससे मेरा काम आसान हो जाए इस point का नाम भी को यह अगर मुझे पूछेगा न मैं किसका area निकालूँगा मैं निकालूँगा area O A B O का हाँ O A B O को उसी area को multiple करेंगे 2 से मुझे इसका भी रह जारेगा ठीक यहां तक क्लियर है अब देखो इस region का area मैं directly calculate नहीं करूँ कर पाऊँगा देखो यहाँ यहाँ पर A करूँ है that's YZ create X square and this is YZ create X दोनु वैरेबल से हैं वसलों दोनु फॉंक्शन से हैं अगर मैं इसका area directly calculate कर पाता ना चलो मैं करूँगा integral from zero to something फिर मैं इस line पे इसका area depend करेगा या इस करूँ पे यह भी variable यह भी variable मतलब मैं इसको separate नहीं कर पाऊँगा अगर आपने किया चलो मैं इसका area निकालूँगा और मैं बोलूँगा यह करूँगा यह करूँड करता है इसका area depend कर रहा है इस करूँगा आपने calculate किया ठीक दूसरे case में कोई बनना आएगा वो बोलेगा ना मैं बाई का वी लिए इस करूँगा इस करूँगा और उसका area कुछ different आएगा मतलब इन cases में मैंने बोला था आपको वहाजनों पे भी जब दो curves होंगे ना दो combination of two curves तो फिर हम क्या करते है area को two parts में divide करते है वही मैं यहाँ पे करूँगा उससे हमारा exact answer आएगा इससे exact answer नहीं जाएगा सबसे पहले आप एक करूँ यहाँ पे कर रहा है ना intersect right वाले साइड का मैं बोल रहा हूं यहाँ पहले इस point की coordinates निकाले है निकालो यहाँ पे कौन-कौन सा point कौन-कौन सा करूँ मिल रहा है y is equal to x to get and y is equal to x y is equal to x to get and y is equal to x sorry कीजिए मैं इस y के बत्रे value put कर सकता हूँ x x minus x is equal to x to get इस x to get को यहाँ आईए x minus x to get is equal to 0 x common 1 minus x is equal to 0 ठीक अब मैं क्या करूगा या तो x 0 के बराबर होगा और या तो 1 minus x 0 के बराबर होगा x कहाँ पे 0 के बराबर है यहाँ पे जहाँ पे यह मिल रहे है मुझे ये वाला point नहीं चाहिए मुझे ये वाला चाहिए जो origin से दूर होगा मतलब इसको reject करेंगे यहाँ पे आपको आएगा x equals to 1 being mathematics आपको पाता है कैसे अब अगर x आ गया 1 अब मुझे किसका वेरू चाहिए य का चाहिए ना ठीक अब मैं क्या करूंगा इस point से पर्पेंडिक्यू लड़ागों करेंगे यहाँ पे आप वीडियो को pause करेंगे और copy करेंगे मैं इसको रब करना हूं ठीक आप देखो है देखें क्या पहर्या आसान है आपको आएगा देखो आप एरिया आफ रिजन ओ, ए, बी, ओ इसी इक्वेट्ड एरिया आफ रिजन पहले देखो किसका निकाल हूंगा इसका निकालना है ना पहले में सारे का निकाल हूंगा ओ, सी, बी, ओ, ओ, माइनस एरिया आफ ओ, सी, बी, ए, ओ, ये ए मुझे इसी वक्त काम आनेगा ओ, सी, बी, ओ, ठीक, देखो मसलब क्या हूंगा इस पार्क का अइरिया निकालने के लिए पहले सारे पार्क का अइरिया ट्रैंगल का अइरिया फिर इसका अइरिया मैं सारे अइरिया को ये वाला अइरिया माइनस कर रहा हूं, मुझे इसका अइरिया में देखा ठीक, देखो जो मैंने सारा लिया न, O, C, B, O, इसका देखिये इसमें O, C, X, X, C is constant है C, B, perpendicular, constant है इसमें जो करवाता है न, that is, ये वाला, O, B, that is, Y is equal to X मतला, इसमें variable करो, खाली ये आ रहा है बाकी ये भी constant और ये भी constant है दूसरे case में देखिये इस नीचे वाले case में ये है, O, C, B, A, O इसमें O, C, कौन स्टेंग C, B, कौन स्टेंग ये depend करेगा इस आर्ग पर, इस आर्ग पर इस करो पर इस करो इस Y is equal to X क्या है मतलब separate हो गया अभी जब मैंने direct भोला था न, इसमें वो इस पे भी depend कर रहा था इस पे भी, लेकिन जब मैंने इसको break किया न, two parts में अब एक line मतलब एक region एक करो पर डिपेंट कर रहा है दूसरा region दूसरे करो पर डिपेंट कर रहा है that's the fund है, इसमें ये ही कर रहा है हाँ, चलो अब देखेंगे आप इसके बाद या को पाता है किसका area निकालना area of o, c, b, o o, c, b, o मतलब यहां से लेकर यहां तक यहां पे x का coordinate क्या है इस 0, 0 यहां पे क्या होगा 1, 0 क्योंकि यहां पे x का value 1 आएगा y इस x इस पे 0 होता है मिन्स यह आएगा 0 to 1 integral 0 to 1 y d x आया समझ कैसे c trips आपको पाता है c trips कहां से बनाने x x इस की ओर से हो गया लेकिन यह value किस पे depend करेगा आपको पता है it depends upon this line मिन्स it depends upon line अब की याद के लिए मैं रख रहा हूँ l यहां पे मैंने लिखा है मतलब यहां से अगर आपको y का value निकालना है तो फिर y का value निकाल यह line मैं से that line is y is equal to x हाँ माइनस मुझे करना है इस पार्ट का area इस पार्ट का area मुझे माइनस करना है यह भी range कहा से कहां तक होगा 0 से लेकर 1 तक होगा और इस पे भी क्या आएगा y dx लेकिन यह y किस पे depend करेगा it depends upon the parabola खतम l means line p means parabola line का मतलब y का value line से निकाली है p का मतलब y का value parabola से निकाली है चलिए इस इंटागरा 0 to 1 line से y का value निकाली y is equal to x मतलब y का value line में x है dx minus 0 to 1 parabola से y का value निकाली है y का value वहाँ पे आ रहा है x सुक्याइब ठीक कीज़े integration जो आपको आप दिया जो आपको आप दिया integration बढ़ी कीज़े it's x सुक्यार भाई 2 0 to 1 x q भाई 3 0 to 1 अपर लोर, लोर से 0 भनेगा अपर से 1 भाई 2 यहाँ 1 square by 2 और आपको बागे बन बनेगा 1 by 2 minus 1 by 3 cross up कर के आएगा आपका 3 minus 2 that's 1 divided by 6 इस पार का area आ गया 1 divided by 6 अगर इसका 1 by 6 आ गया total area जो यह चाहता है न हम निकाले उसका area क्या आएगा that is total area is equal to 2 times area of O A B O 2 times this मतब इसमें फिर यह गया आएगा that's 2 times 1 by 6 2 times 1 by 6 is equal to 1 by 3 so के लिएट हो के आपका गया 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 आपका गया ठीक चलिए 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 मैं इसको रफ कर रहा हूँ आप रोक वीडियो को रोकिंग को पी करेंगे जिसको चाहिए हाँ बागी पे इसको रफ कर रहा हूँ मैं एक और question पर आ रहा हूँ इसमें इक दो questions ऐसे हैं जो आपको खुद नहीं आएंगे जो आपको आए आएंगे ना वो में बोलूगा मैं पहले देखूँगा question number 10 क्या है अगर आपको आएगा तो फिर I'm carry Question number 10 Find the.. ना ना यह नहीं आएगा देखो question क्या है Question number 10 यह question से ही कहा बहुत सारी questions और रोको गोले से Find the area of region x to care is equal to 4y and चलो में इसका नाम फर्स दे रहा हूँ Add the line दूसरी क्या है Line That line is x is equal to 4y minus 2 यह 4y minus 2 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 5 5 5 6 इस इस और इस curve के common region का area निकाल ला है मतलब वो region जो यह करू और यह करू bound कर लक है उसका मुझे area निकाल ला है सबसे पहले आप यह देखिए इस पहले इस पहले इस पहले इस पहले इस सिट्रेट लाइन का ग्राप्रा करूंगा फिर मैं बोलूंगा common region कौन सा होगा और उस common region का area हम कैसे निकालेंगे ठीक देखिए देखिए आप सबसे पहले क्या करेंगे लाइन और पैराबोला ड्रा करने के लिए आपको पता है लाइन और पैराबोला जरूरी कही न कहीं पे मिलेंगे पहले मैं देखूंगा इनके common points कहां कहां परोंगे वही मैं देखूंगा पहले उसके लिए मैं क्या करूंगा इसको मैंने first नाम दिया ना इसका नाम दे रहा हूं second put second in first मतलब पहले मैं देखूंगा ये करू और ये करू किस point पे intersect करेंगे अब मैं ना ऐसा नहीं कर सकता कि मैं original करू ड्रा करू वैसा हम नहीं करते हैं हम short में arbitrary curves ड्रा करते हैं उससे फिर हमें बता चलता है हमें करना क्या है वह मैं दिखाऊंगा ना अब देखे x कर यहां पहना 4y 4y के बंदे क्या आएगा यह 2 यहां आएगा ना बनेगा x plus 2 ठीक 4y 4y का बंदू यहां से निकाले इसको यहां shift के जिए that is 4y means right hand side is equal left भी equal आएगे इसको यहां गा x के minus x minus 2 is equal to 0 quadratic है ना मेंदे तो हम सप्प्लेट के जिए मेंदे तो हम अगर आप सप्प्लेट करेंगे ना आपको बताय करना क्या डाइस कुछ इस तरह लेगा x कैर minus 2x plus x minus 2 is equal to 0 हो गया x common x minus 2 plus 1 common x minus 2 equals to 0 x minus 2 x plus 1 equals to 0 यहां से x का value क्या आएगा positive 2 यहां से x का value क्या आएगा negative 1 ठीक positive 2 and negative 1 ठीक चलो देखे जब मैं x का value लूँगा ना positive 2 उस वक्त देखो y का value क्या आएगा y का value क्या आएगा आप यहां से भी कर सकते x का दिया ना positive 2 positive 2 square बनेगा ना 4 is equal to 4y minus y is equal to 1 उस टाइम y का value 1 आएगा confirm आपको पता है मैं जल्दी जल्दी कर रहाँ क्योंकि वीडियो की like जाला हो रही है अब इसके बाद देखे अब मैं x का क्या दूँगा minus 1 जब मैं यहां पे x का minus 1 दूँगा minus 1 square बनेगा positive 1 y का value आएगा बस निकाले आपने हो गया काम देखो कैसे आप देखे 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 हो गया ने यहां तक मतलब आपको अब यहां तक निकालना आएगा solo करना आएगा देखे मैं उपड़ रहा करूँगा this particular region quadrant system मैंने बनाया curtain quadrant system अब इसमें मैं क्या करूँगा यह आपका parabola है symmetrical along y axis मैं इसको draw कर रहा हूँ किया मैंने इसको draw अब किसको draw करना है line को parabola draw करना असान है आपके लिए यह मुझे पढ़ता है line आपने 7th से पढ़ी है लेकिन इसको directly draw करना मुश्किल है लेकिन कुछ नहीं करना है बस आप याद रखे करना क्या है देखो line draw करने के लिए x का value 2 है y का value उसको क्या है x आपका 2 यहाँ पे है suppose करके y का value 1 suppose करके यहाँ पे है ठीक 1 & 2 के between यहाँ पे आपका point आएगा which is 2,1 2,1 ठीक हो गया दूसरा जब आपका x क्या है minus 1 चरो मैं x का minus 1 यहाँ पे ले रहा हूँ arbitrary directly मैं नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे आपका minus 1 है x y का value क्या है 1 by 4 1 by 4 is 0.25 0.25 लगबक यहाँ पे आएगा मतलब यह वाला point देगा at least आप मालो यहाँ पे point पे लेगा this point is minus 1 कामा 1 by 4 एक point parabola पे यहाँ पे आ रहा है दूसरा point यहाँ पे आ रहा है इनके between line draw कीजे that is the line वही line है this is the line ठीक यह जरूरी नहीं है आप इससे बाहर भी जाबों अगर कोई चाहिए का भी no issues इसमें issue है यह नहीं चलो देखिए अब आपको परतर यह वाला region bound हो गया between the two curves इसका area निकालना है पहले इसका नाम देंगे यहाँ पे A यहाँ पे O यहाँ पे B और यहाँ पे रखेंगे C ठीक किस region का area निकालना है A O B C लेकिन आपको पाता है दो curves है directly नहीं हो सकता अगर directly नहीं हो सकता तो फिर क्या करना है यहाँ से भी परपेंडी क्यूल है यहाँ से भी परपेंडी क्यूल है निकाल रहा हूं मैं कर रहा हूं मैं कर रहा हूं देखो यहाँ कॉपी करेंगे ठीक चलो मैं इसको रख कर सकता हूं मुझे नहीं चाहिए यहाँ से परपेंडी क्यों रहता है चलो यहाँ पर है A C X is minus 1 B D X is 2 यहाँ पर पॉइंट है D Čरी किसका अरिया चाहिए देखो किसका अरिया चाहिए अरिया अफ अ, O, B, C, A is E great इसका अरिया इस